नमस्ते दोस्तों, sartatva पर आपका स्वागत है। आप सभी जानते हैं कि आत्मिक जागरण की यात्रा हर किसी के लिए अलग होती है। आज के वीडियो में हम ध्वनि उपचार के जरिए आत्मिक जागरण के अनोखे रास्तों का अन्वेषण करने जा रहे हैं। यह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा, तो इसे अंत तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
सदियों से ध्वनि को उपचार के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। यह माना जाता है कि विशिष्ट ध्वनि तरंगें हमारे शरीर और आत्मा को प्रभावित कर सकती हैं, जिससे हीलिंग और जागृति की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। आज हम कुछ लोकप्रिय ध्वनि उपचार तकनीकों पर गौर करेंगे। सिंगिंग बॉल, जिसे तिब्बती भाषा में ड्रुंगचेन भी कहा जाता है, एक प्रकार का घंटा है जो धातु से बना होता है। यह तिब्बती बौद्ध धर्म और अन्य हिमालयी परंपराओं में सदियों से इस्तेमाल होता रहा है। जब सिंगिंग बॉल को लकड़ी के मलेट से मारा जाता है या रिम के चारों ओर घुमाया जाता है तो यह कंपन करता है और सुंदर, गहरी और गूंजती आवाजें पैदा करता है। इन ध्वनियों की आवृत्ति और स्वर अलग-अलग आकार, मोटाई और धातु की मिश्र धातु के आधार पर भिन्न होती हैं। सिंगिंग बॉल का उपयोग विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य और कल्याण लाभों के लिए किया जाता है, जिनमें तनाव, चिंता कम करना, दर्द में कमी, बेहतर नींद, रक्तचाप कम करना, ध्यान और एकाग्रता में सुधार और आध्यात्मिक जागृति शामिल हैं। सिंगिंग बॉल का उपयोग करना आसान है। आप इसे एक गद्देदार सतह पर रख सकते हैं और इसे लकड़ी के मलेट से मार सकते हैं या रिम के चारों ओर धीरे-धीरे घुमा सकते हैं। आप इसे अपने शरीर के पास भी रख सकते हैं और इसकी कंपन को महसूस कर सकते हैं। यदि आपको कोई स्वास्थ्य स्थिति है तो सिंगिंग बॉल का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। गर्भवती महिलाओं को सिंगिंग बॉल का उपयोग करते समय सावधानी बरतनी चाहिए। सिंगिंग बॉल को बहुत जोर से न बजाएं, क्योंकि इससे आपके कानों को नुकसान हो सकता है। सिंगिंग बॉल एक बहुमुखी उपकरण है जिसका उपयोग शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए किया जा सकता है।
यदि आप तनाव कम करने, अपनी नींद में सुधार करने या अपनी ध्यान प्रथा को गहरा करने के तरीकों की तलाश कर रहे हैं, तो सिंगिंग बॉल एक कोशिश करने लायक विकल्प है। यह एक प्राचीन और सम्मानित उपकरण है जो सदियों से अपनी शांत और उपचारात्मक ध्वनियों के लिए जाना जाता है। ट्यूनिंग फोर्क यू आकार की धातु की छड़ें होती हैं जो एक विशिष्ट आवृत्ति पर कंपन करती हैं। इनका उपयोग सदियों से संगीत वाद्ययंत्रों को ट्यून करने और विभिन्न प्रकार के ध्वनि उपचारों में किया जाता रहा है। जब ट्यूनिंग फोर्क को मारा जाता है तो यह कंपन करता है और एक विशिष्ट आवृत्ति की ध्वनि तरंगें उत्पन्न करता है। ये ध्वनि तरंगें हवा और हमारे शरीर के माध्यम से यात्रा करती हैं, जिससे ऊतक और तरल पदार्थ कंपन करते हैं। ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य और कल्याण लाभों के लिए किया जाता है। ट्यूनिंग फोर्क की शांत और सुखदायक ध्वनियां तनाव हार्मोन के स्तर को कम करने और मन को शांत करने में मदद करती हैं। कुछ अध्ययनों से पता चला है कि ट्यूनिंग फोर्क थेरेपी दर्द, विशेष रूप से सिरदर्द और मांसपेशियों में दर्द को कम करने में प्रभावी हो सकती है। ट्यूनिंग फोर्क की ध्वनियां विश्राम को बढ़ावा दे सकती हैं और नींद की गुणवत्ता में सुधार कर सकती हैं। इसका उपयोग मन को शांत करने और एकाग्रता बढ़ाने के लिए किया जा सकता है। ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग शरीर के विभिन्न ऊर्जा केंद्रों, जिन्हें चक्र कहा जाता है, को संतुलित करने और सामंजस्य स्थापित करने के लिए किया जा सकता है। चेतना के उच्च स्तर तक पहुंचने और आध्यात्मिक विकास को बढ़ावा देने के लिए भी ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग किया जा सकता है। ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग करना आसान है। आप इसे अपने शरीर के पास रख सकते हैं या इसे सीधे अपने शरीर पर रख सकते हैं। आप इसे अपने कान के पास भी रख सकते हैं और इसकी ध्वनि सुन सकते हैं। यदि आपको कोई स्वास्थ्य स्थिति है तो ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। गर्भवती महिलाओं को ट्यूनिंग फोर्क का उपयोग करते समय सावधानी बरतनी चाहिए। ट्यूनिंग फोर्क को बहुत जोर से न बजाएं, क्योंकि इससे आपके कानों को नुकसान हो सकता है। ट्यूनिंग फोर्क एक सरल और शक्तिशाली उपकरण है जिसका उपयोग शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए किया जा सकता है। यदि आप तनाव कम करने, अपनी नींद में सुधार करने या अपनी ध्यान प्रथा को गहरा करने के तरीकों की तलाश कर रहे हैं, तो ट्यूनिंग फोर्क एक कोशिश करने लायक विकल्प है। binaural beats एक ध्वनि तकनीक है जो हेडफोन के माध्यम से दो थोड़ी अलग-अलग आवृत्तियों को सुनने पर आधारित होती है।
जब आप प्रत्येक कान में एक अलग आवृत्ति सुनते हैं तो आपका मस्तिष्क इन दोनों आवृत्तियों के बीच अंतर को धड़कता हुआ सुनता है। यह धड़कन एक तीसरी आवृत्ति बनाती है, जिसे binaural beat कहा जाता है। हमारे मस्तिष्क लगातार विद्युत गतिविधि उत्पन्न करते हैं, जिसे मस्तिष्क तरंग पैटर्न के रूप में मापा जाता है। मस्तिष्क तरंगों की आवृत्ति हमारी चेतना की स्थिति को निर्धारित करती है। उदाहरण के लिए, जब हम जागते और सतर्क होते हैं तो हमारे मस्तिष्क तरंगों की आवृत्ति अधिक होती है। जब हम गहरी नींद में होते हैं तो हमारे मस्तिष्क तरंगों की आवृत्ति कम होती है। binaural beats का उपयोग विशिष्ट मस्तिष्क तरंग पैटर्न को प्रेरित करने के लिए किया जा सकता है। जब आप binaural beats सुनते हैं तो आपका मस्तिष्क धड़कन की आवृत्ति को समायोजित करने के लिए अपनी मस्तिष्क तरंगों को सिंक्रोनाइज करता है। इसका मतलब है कि आप अपनी चेतना की स्थिति को बदलने के लिए binaural beats का उपयोग कर सकते हैं। binaural beats तनाव और चिंता कम करता है। यह बेहतर नींद, एकाग्रता और ध्यान में सुधार, दर्द में कमी, सृजनात्मकता और प्रेरणा को बढ़ावा देना और आध्यात्मिक जागृति में भी सहयोगी माना जाता है। binaural beats का उपयोग करना आसान है। आपको बस binaural beats audio track download करने और हेडफोन पहनकर सुनने की आवश्यकता है। यदि आपको कोई स्वास्थ्य स्थिति है तो binaural beats का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। गर्भवती महिलाओं को binaural beats का उपयोग करते समय सावधानी बरतनी चाहिए। binaural beats को बहुत जोर से न सुनें, क्योंकि इससे आपके कानों को नुकसान हो सकता है। binaural beats एक सुरक्षित और प्रभावी तकनीक है जिसका उपयोग विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य और कल्याण लाभों के लिए किया जा सकता है। ध्वनि उपचार के कुछ संभावित लाभों में शामिल हैं तनाव कम करना, बेहतर नींद, दर्द कम करना, रक्तचाप कम करना और आत्मिक जागृति को बढ़ावा देना। ध्वनि उपचार को अपनी दिनचर्या में शामिल करना आसान है। आप निर्देशित ध्यान के साथ संगीत सुनने से शुरू कर सकते हैं जो विशेष रूप से ध्वनि उपचार के लिए बनाया गया हो। आप तिब्बती सिंगिंग बॉल या tuning fork खरीद सकते हैं और उन्हें स्वयं बजाना सीख सकते हैं। कई ऑनलाइन संसाधन और कार्यशालाएं भी उपलब्ध हैं जो आपको ध्वनि उपचार के बारे में अधिक जानने और इसका अभ्यास करने में मदद कर सकती हैं।
दोस्तों, अगर आपको ध्वनि उपचार के माध्यम से आत्मिक जागृति के बारे में यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। नीचे कमेंट्स में अपने अनुभव या सवाल जरूर लिखें। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। मिलते हैं अगले वीडियो में।